नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर एस के अग्रवाल आप सभी का ज्योतिष सुख समृद्धि उपाय में स्वागत करता हूँ। साथ ही आप लोगों से मिल रहे प्रेम का दिल की गहराई से अभिनंदन करता हूँ। आज सपने की सीरीज में हमारा विषय है सपने में अरहर की दाल को देखना। तो उसका क्या फल मिलेगा, यह उसकी अवस्थाओं पर, विभिन्न अवस्थाओं पर निर्भर करता है। तो यदि आपने सपने में अरहर की दाल का ढेर देखा है तो यह बहुत ही ज़्यादा फलदायक सपना है। यही सोच संकेत करता है कि आने वाले समय में आपकी कोई मनोकामना पूरी होगी, रुका हुआ धन आपको शीघ्र प्राप्त होगा। यदि आपने अरहर की दाल को सपने में देखा है तो निश्चित ही आने वाले समय में आपको अत्यधिक धन लाभ होगा, रुका हुआ धन मिलेगा, कोई नया कार्य, नया व्यापार आप लोग जल्द ही शुरू करेंगे। यह आपके लिए बहुत ही शुभ रहने वाला सपना है। यदि आप अरहर की दाल का खेत देखते हैं तो यह इस ओर संकेत करता है कि आपको अपने कार्य में बहुत जल्द ही बड़ी उपलब्धि प्राप्त होने वाली है। साथ ही आप जो भी कार्य करेंगे उसमें आपको सफलता मिलेगी, परिवार का, दोस्तों का पूर्ण सहयोग प्राप्त होगा। यदि आप सपने में अरहर की दाल को खाते हुए देखते हैं तो भी कोई डरने की बात नहीं है, बहुत ही शुभ स्वप्न है यह। यही स्वर संकेत करता है कि आने वाले समय में आपको जल्द ही बड़ी कामयाबी मिलेगी। यदि आपके घर में कोई व्यक्ति बीमार है तो जल्द ही उसका स्वास्थ्य ठीक होगा और जल्द ही परिवार में कोई बड़ी खुशखबरी आने वाली है। यदि आप सपने में अरहर की दाल खरीदते हुए देखते हैं तो यह इस ओर संकेत करता है कि आपको अपनी मेहनत का अब फल मिलना आरंभ हो जाएगा और निश्चित ही आपके अब सभी रुके हुए कार्य जल्द पूर्ण होंगे। परंतु यदि आप सपने में खराब अरहर की दाल देखते हैं तो यह इस ओर संकेत करता है कि आने वाले समय में अत्यधिक मुश्किलों का सामना आपको करना पड़ेगा। सभी कार्यों में आपको रुकावटें प्राप्त होंगी, धन हानि भी हो सकती है, तो थोड़ा संभल कर चलें। उम्मीद करता हूँ बताई जानकारी आपको पसंद आई होगी। यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं, अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करें, ऑल पर क्लिक करें ताकि सभी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। अपना बड़ा कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ईश्वर की असीम कृपा आप पर, आपके परिवार पर सदैव बनी रहे। अब मैं इजाज़त चाहता हूँ। जय श्री राम।